हरदोई जिले के पिहानी कोतवाली प्रभारी द्वारा होमगार्डों से अभद्रता और अमानवीय व्यवहार करने का आरोप लगाकर होमगार्डों के प्रतिनिधि मंडल ने अपर पुलिस अधीक्षक से मिलकर पूरे मामले में शिकायत करते हुए कार्रवाई की मांग की है और अब ए एस पी ने मामले की जांच सी ओ हरियावां को सौंपी है। अपर पुलिस अधीक्षक दुर्गेश कुमार सिंह के पास पहुंचे होमगार्डों के प्रतिनिधिमंडल के साथ पिहानी कोतवाली में तैनात होमगार्ड हरपाल व भगवत सहाय समेत अन्य होमगार्डों ने आरोप लगाया है कि प्रभारी निरीक्षक बेनी माधव त्रिपाठी उन लोगों के साथ अभद्र और अमानवीय व्यवहार करते हैं। हरपाल का कहना है कि वह आर्यावर्त ग्रामीण बैंक में पिहानी शाखा में ड्यूटी पर तैनात था। इसी बीच प्रभारी निरीक्षक बेनी माधव त्रिपाठी आए और अकारण उसे गाली गलौज करते हुए अमानवीय व्यवहार करने लगे और उसे मारने को भी दौड़े। पीड़ित का आरोप है कि वहां मौजूद लोगों ने बीच बचाव कर किसी तरह से मामला सुलझाया। उनका यह भी कहना है कि प्रभारी निरीक्षक द्वारा होमगार्ड भगवत सहाय व पीताम्बर जो कि बैंक ऑफ इंडिया तंदौर और सुरेश चंद्र यादव जो कारवा ड्यूटी में तैनात है, इनके साथ भी अभद्रता की गई है। पूरे मामले की शिकायत करते हुए मामले में कार्रवाई किए, किए जाने की मांग की गई है। इस पूरे प्रकरण की जांच हरियावा के सी ओ परशुराम सिंह को सौंपी गई है। अब इस मामले में होमगार्ड एसोसिएशन के नेता अरविंद कुमार ने कहा है कि हम लोग कोतवाल के द्वारा जाति सूचक शब्दों द्वारा अपमानित किए जाने के मामले में कार्य बहिष्कार कर अधिकारियों से कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। आश्वासन मिला है और अगर जांच के बाद न्याय नहीं मिला तो इस मामले में उच्चाधिकारियों तक जाएंगे।
कंपनी पिहानी में हमारे होमगार्ड ड्यूटी पर कार्यरत थे। बैंक ड्यूटी चेक करने समय जो हमारे कोतवाली प्रभारी महोदय गए तो उन्होंने जाते ही गाली गलौज शुरू कर दिया कि तुम बैंक में बैठे हो, हवा खा रहे हो, जबकि पुराने तरीके से वहीं बैंक के अंदर ही बैठ के ड्यूटी निर्वहन होती थी। इस पर गार्ड ने पूछा क्यों साहब गाली दे रहे हो, तो जात सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए मारपीट करने के लिए तमाचा वमाचा हो जाया। और उसके बाद टंडोर बाग शाखा में पहुँचे, वहाँ भी होमगार्डों को गाली गलौज किया उस कोतवाली प्रभारी बेड़ी माधव त्रिपाठी जी ने। उसके बाद हमारे जो प्लाटून कमांडर होते हैं, मेरे अवैतनिक अधिकारी होते हैं, जिनके तहत हम लोग काम करते हैं, उनके अनुशासन उनके द्वारा अनुशासन में रहते हैं, उनको भी करावा तिराहा पर पहुंचे और उनको भी अपमानित किया। बहुत भद्दी भद्दी बात उनसे भी बोले। ये सब हम होमगार्डों को नागवार गुजरी, इसलिए सभी लोग ड्यूटी बहिष्कार करते हुए पुलिस अधीक्षक महोदय से फरियाद करने आए हैं कि हम लोगों को न्याय मिल सके।
आर्यव्रत बैंक में ड्यूटी कर रहे थे, वहाँ कोतवाल साहब पहुँचे, उनने सैल्यूट किया और रजिस्टर लाए, हमने कहा चेक करने आए हैं। सब वहाँ गाली देने लगे माँ बहन की और उल्टा सीधी गाली देने लगे और कहा यहाँ साले पंखे के नीचे बैठने आते हो। सर अब कोई अधिकारी कहता है अंदर बैठो बैंक में देखो, अब बताओ ये कह रहे हैं बाहर रोड पे देखो पब्लिक जा रही है, ये वो बताओ एक एक पब्लिक ले जा रही तो अंदर देखना है कि
ये तुमने एप्लीकेशन दी, उसमें लिखा जात सूचक गालियाँ दी, क्या सही है?
जी।
ये थाना पिहानी में ड्यूटी पे है होमगार्ड्स, और इनका ये आरोप है कि थाना प्रभारी ने, प्रभारी निरीक्षक है वहाँ बेड़ी माधव, उन्होंने इनके साथ अभद्रता की और गाली गलौज किया। तो इस बात पे इनको आश्वस्त किया गया है कि आप लोग जाइए और इस पे जांच करा के कार्रवाई की जाएगी।
कहाँ ये लोग आए हैं सर, किन किन लोगों से मुलाकात किए हैं?
यहाँ आए थे, हमसे मिले हैं ऑफिस में।
C I B India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।